आपको कुछ सवाल पूचने होगी जैसे अपने विवसाय को स्थापीत करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए या फिर इस विवसाय को स्थापीत करने में आपको कितने अधिक निवेश की अविशक्ता होगी और आपके इस तरीके से अपने व्यवसाय में अपनी कीमत फिक्स करें। साथे किनकिन तरीकों की मदद से आप अपने होम डेकोर व्यवसाय की मार्केटिंग कर सकते हैं। घर से की जा सकती है शुरूआ। इस तरह का व्यवसाय शुरू करने के लिए जरूरी नहीं कि शहर के भीड़बार वाले इलाके में ही आप अपने ऑफिस संचालित करें। बलकि इसके लिए आप अपने घर से भी असानी से गोदाम के रूप में अपना कारे संचालित कर सकते हैं। इस बात का निर्धारन आप अपने निवेश के अधार पर कर सकते हैं। यदि आपके पास निवेश अधिक हैं तो अवश्य अपनी शौप को मारकेट में ही लगाएं। बहुत ही जल्द देता है मुनाफार। कुछ विवसाय ऐसे होते हैं जिने आज शुरू करने पर मुनाफे की उमीद एक साल बात की जाती है। परंतु होम डेकोर आइटम्स विवसाय में जैसे ही आपने अपना माल लोगों को बेचा वैसे ही आपको आमदनी आना शुरू ह हो जाएगी और लोगों की मांक के नुसार यदि आप उन्हें सामान पहुंचाते हैं तो उनका विश्वास भी बढ़ता जाएगा। के एकमर्स विबसाइट और एमाजॉन और फ्लिपकार पर बेच सकते हैं। हाला कि होम डेकोर आइटम बिजनस में कुछ चुनौतियां भी हैं जैसे कि वरतमान में ये विवसाय बहुत अधिक कॉम्पिटेशन वाला हो गया है। साथ ही आपको एक अच्छी सप्लायर का भ कैसे चुने अपनी विवसाय का नाम? साथ ही आप एक आसानी से बूला जा सकने वाला और याद रहने वाला स्लोगन भी बना सकते हैं। सुनने में ये सब चोटी चोटी बाते लगते हैं परन्तु यही सब चीजें आपके विवसाय को बढ़ा करने में मदद करती हैं। अधिक स्थर पर हम डेकोर आइटम बेच पाएंगे तो इसे आप बड़ी स्थर पर शुरू कर सकते हैं। ऐसी स्थिती में 2-3 लाख रुपे तक के निवेश में आपका काम आसानी से हो जाएगा। परंतु शुरुआत पर छोटी स्थर पर शुरू करने के लिए आपको केबल 1 लाख तक के निवेश के आवशकता होगी जो की कोई बड़ा निवेश नहीं माना जाता। जगा की कीमत अपनी जगा लेने के लिए आपको 30,000 रुपे से 40,000 रुपे तक का किराया चुकाना पड़ सकता है। इसके साथ ही ओफिस के दूसरे खर्चों को जोड़ा जाए तो लगबग 20,000 रुपे खर्च होंगे। कौन-कौन सी स्किल की होगी जरूरत। डिजाइन स्किल इस विवसाय में सबसे ज़ादा डिजाइनिंग स्किल की अवशकता होगी। क्योंकि आपको नएने प्रड़क्ट बनाने के लिए अलगलग तरह की डिजाइनिंग आनी चाहिए। यदि आप एक ही तरह के प्रड़क्ट बनाकर बेशना चाहेंगे तो का कस्टमर बेस छोटा होता जाएगा। अधिक से अधिक लोगों को आकर्शित करने के लिए आपको सामान बनाने में नए रिसर्च और इनोवेशन की अविशकता होगी। इसमें आप क्रेटिव ठिंकिंग, विजुलाइजेशन, आर्टिकुलेशन, इत्यादी थौट प् प्रब्लम, सॉल्विंग स्केल और फ्रेंडली मैनल विक्सित होता है। लीडर्शिप एवं ट्रेनिंग स्केल, एक बेहतरीन कौशल योगत व्यक्तियों से बनी हुई टीम का लीडर भी हमेशा एक स्किल्ड व्यक्ति ही होता है। आपको भी उसी व्यक्ति की तरह अपनी रिस्क लेना शुरू करेंगे। इस तरीके से बनाएं अपना बिजनस प्लान अपना एक बिजनस प्लान बनाने के लिए आपको खुद को ही अपनी सफलता के बारे में क्रिटिकल होना पड़ेगा और आपके द्वारा की जाने वाली गलतियों को पहले ही हटा देना ताके पीछे मुख्यता उस विवसाय का कमजोर बिजनस प्लान ही होता है जिसमें निवेश मुनाफ़ा एवावयपार के दौरान आने वाली दूसरी समस्याओं के बारे में पहले से जानकारी सोच कर रखी जाती है। मारकेट में आने वाली उपरचुनिटी हो कभी भी मिस ना करें अर्थार्त वर्तमान में जिस प्रोड़क्ट की डिमार्ड अधिक है उसे अपने उत्पाद में जरूर शामिल करें। इस प्रकार इन सबी चीजों के साथ आपको बेहतर इन गुद्नवत्ता युक्त सेवा को लोगों तक पहुंचाना होगा। इसके लिए अत्यादेक डेडिकेशन की जरूरत होगी। इस प्रकार के स्किल वाले विवसायक को आपके एवल तभी शुरू करें जब आप में इस विवसायक के प्रती रूची हो। क्योंकि किसी भी विवसायक में मुनाफ़ा बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। कई बड़ी-बड़ी कमपनीज के मालिक एक समय ऐसी स्थित्यों से गुजर चुके हैं जहां उन्हें रहने के लिए जगात तक नहीं मिल पाती थी। प्रतु आज उसी डेडिकेशन की वज़ा से उनकी कमपनी इतनी बड़ी बन पाई है।